नमस्कार बच्चो अपनी इस कक्षा में मैं आज आपको आपकी पुस्तक बसंद का पाठ पांच मिठाई वाला पढ़ाने जा रही हूँ बच्चो मिठाई वाला गली गली में आकर बेचने वाला एक फेरी वाला है यहां पर मिठाई का मतलब रसगुले गुलाद जामुन से नहीं है उन मीठी खटी मीठी गोलियों से है जो आपने कई बार खाई होंगे फेरी वालों के जीवन में किस परकार की कठनाईया आ सकती है या कोई व्यक्ति कैसे मजबूरी में ये काम करता है इसके विशे में हम इस पाठ में पढ़ेंगे तो चले अपनी पीपीटी की और चले तो चलिए बच्चो हम अपना अगला पाठ शुरू करते हैं पाठ पांच मिठाई वाला ये एक कहानी है बच्चो ये कहानी भगवती परसाद बाचपई जिसमें कहानी काने एक पिता का बच्चो के प्रती प्रेम भाव को दर्शाय ह किस तरह से एक पिता अपने बच्चों को खोने के बाद अन्य बच्चों से अपने ही बच्चों की खुशी तलाश करता है इस बात का वड़नन इस पार्ट में है पार्ट शुरू करते हैं एक आदमी पहले एक खिलोने वाले के रूप में आता है वे मदूर स्वर में बच्चों को बहलाने वाला खिलोने वाला गाकर सुनाता है सबी बच्चे उसके खिलोनों पर रीज कर यानि खुश होकर मंत्र मुगद होकर अपनी तोतली अवाज में भाव पूशते हैं अर्थात उसका कीमत पूशते हैं नन्न नन्न बच्चों से पैसे लेकर तथा हूँ उन्हें खिलोने देकर वे फिर वहाँ से गीत गाता हुआ चल पड़ता है। राम वीजे बहादुर के बच्चे चुन्नु मुन्नु भी एक दिन खिलोने लेकर आए। उनकी मारोहिनी इतने सुंदर और सस्ते खिलोने देख कर सोचने लगी कि वे कितने सस्ते खिलोने कैसे देख कर गया है. इसके बाद नहीं चे महीने तक नहीं आया ना कोई आवाज सुनाई दी. एक दिन अचानक छे महिने के बाद नगर में किसी मदूर मूरली बजा कर बेचने वाले का समचार शहर में फैल गया वे बहुत सच्ती मूरली बेचता था रोनी उसकी आवाज सुनकर उसे कुछ जानी पेचानी सी लगी उसे खयाल आया कि ये वही खिलोने वाला ही है उसके चारों तरफ इकठा हो गया मूरली बाले ने सभी बच्चों को देने के बाद उस बच्चे को भी मूफ्त में मूरली दे दी जिसके पास पैसे नहीं थे इसके बाद आठ मास तक फिर कोई नहीं आया आठ मास बाद सर्दियों में एक मिठाई बेचने वाला गीत गाता हुआ आया रोहनी को इसका स्वर्भी कुछ सुना सुना सा लगा वै अपनी चत से तुरंत नीचे आई उसने मिठाई वालों को बुलाया रोहनी के पूचने पर उसने बताया कि वै इससे पहले खिलोने और मुरली बेचने आया था रोहनी ने उससे पूचा कि वै इतनी सच्थी चीजे क्यों बेचता है मिठाई वाले ने बताया कि वै एक नगर्ग का अमीर आदमी था उसके दो बच्चे और एक सुन्दर पत्नी थी लेकिन अब कुछ भी नहीं रहा वह अपनी पुरानी बाते याद करके फूट-फूट कर रोने लगा उसने बताया कि वह उनी बच्चों में अपने उन बच्चों की जलक धेकने के लिए वह इस समान को बेशता है और गल्यों-गल्यों में फिरता रहता है वह रोनी के बच्चों को कागच की पुडिया में मिठाई बिना पैसे लिए ही देकर चला जाता है और गीत गाता हुआ वहां से चला जाता है बच्चों इस पार्ट में कई कठिन शब्द आए हैं कुछ बच्चों ने अपनी तोतली भाषा में भी बोला है तो आईए हम उनका अर्थ समझते हैं कठिन शब्दों के अर्थ मेला मेला मेरा यहां पर तोतली भाषा में बोला आ गया है मेला मेरा घोला घोड़ा माधक मुधित करने वाला यानि बहुत ज्यादा नशे में करने वाला कैचा कैसा चैदल सुन्दर अस्तिर जो स्तिर ना हो सनहे अभिशिक प्रेम में डूबा हुआ कंठ गला उस्ताद कुशल साफा पगड़ी मिरेदुल कॉमल चिक घूंगट समरण याद छजा छट का आगे वाला भाग सोथनी पजामा अंतव्यापी बीच में फैला हुआ तो इस परकार बच्चो हमने पाठ पांच मिठाई वाला पढ़ा अब आप इस पाठ की अभियास करेंगे और इस पाठ का पठन पठन भी करेंगे और इस दे आए हुए कठिन शब्दों का भी आप अभियास करेंगे तब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजे धन्य देबाट